नमस्कार दोस्तों, Technical Analysis में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Morning Star के विषय में विस्तार से बताऊंगा। Morning Star candlestick का ही एक पैटर्न है। Morning Star का नाम जापान के लोगों ने सुबह के तारे के ऊपर रखा है, वह तारा जो सुबह सुबह दिखाई देता है, मतलब कि सूर्य उदय होने से पहले जो आखिरी तारा बच जाता है वो। Morning star bullish candlestick pattern है, या कहें कि यह तेजी को प्रदर्शित करने वाला candlestick Pattern है। इसका मतलब यह है कि यह वस्तु में मंदी का समय समाप्त हो गया है और अब तेजी की शुरुआत होने वाली है। Morning Star तीन कैंडल से मिलकर बनता है, आप इसे वीडियो में देख सकते हैं। Morning Star में पहली कैंडल बेरिश candlestick होती है, या कहें कि यह मंदी की कैंडल होती है, यह लाल रंग की होती है। दूसरी candlestick एक छोटी सी कैंडल होती है, इसकी ऊपर और नीचे की शेडो बराबर या थोड़ी छोटी बड़ी हो सकती है। इस दूसरी कैंडल में रंग का कोई महत्व नहीं है। Morning star candlestick pattern में इस कैंडल का नाम स्टार होता है। तीसरी कैंडल बुलिश candlestick होती है, या कहें कि यह तेजी की कैंडल होती है, यह हरे रंग की होती है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि morning star candlestick pattern कैसे बनता है और इसके बनने में किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। Morning Star की जो पहली कैंडल है वह बेरिश candlestick होना चाहिए, या कहें कि यह मंदी की लंबी कैंडल होना चाहिए। जब दूसरी कैंडल बने तो वह पहली कैंडल के क्लोज प्राइस के नीचे या कहें कि गैप डाउन ओपन होना चाहिए, यह बहुत ज़रूरी है। इसके बाद जब यह कैंडल क्लोज हो उस समय वह पहली कैंडल के क्लोज प्राइस के नीचे ही बंद होना चाहिए। यह कैंडल तेजी की बने या मंदी की, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
सीधे शब्दों में कहें तो यह कैंडल पहली कैंडल के नीचे ही बंद होना चाहिए। इसके बाद जो तीसरी कैंडल बनेगी वह बुलिश candlestick होगी, या कहें कि यह तेजी की कैंडल होगी। यह कैंडल दूसरी कैंडल के ऊपर या कहें कि गैप अप ओपन होना चाहिए, मतलब कि अच्छी तेजी के साथ खुलना चाहिए। इसके बाद जब यह कैंडल क्लोज हो उस समय यह पहली कैंडल के मध्य भाग के पास या पहली कैंडल के ओपन प्राइस के ऊपर या नीचे बंद होना चाहिए। तीसरी कैंडल पहली कैंडल का हाई नहीं तोड़ना चाहिए। इसके बाद अब Morning Star में वॉल्यूम का भी बहुत अधिक महत्व होता है। Morning Star में जो पहली कैंडल है उसका जो वॉल्यूम है उससे ज़्यादा वॉल्यूम दूसरी कैंडल का होना चाहिए और दूसरी कैंडल में जितना वॉल्यूम है उससे ज़्यादा वॉल्यूम तीसरी कैंडल में होना चाहिए। सीधे शब्दों में कहें तो Morning Star की तीनों कैंडलों का वॉल्यूम बढ़ते क्रम में होना चाहिए। तो दोस्तों, आपने सीखा कि Morning Star कैसे बनता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि Morning Star को कैसे चेक करते हैं कि वह सही से बना है या नहीं बना है। तो आप एक कॉपी और एक पेन लीजिए और उसके बाद चार्ट में आपको जैसा Morning Star दिख रहा है वैसा आप अपनी कॉपी में बना लीजिए। उसके बाद जो पहली कैंडल है उसके हाई से एक आड़ी लाइन खींचिए, फिर पहली कैंडल का जो ओपन प्राइस है उससे भी एक लाइन खींचिए, फिर जो दूसरी कैंडल है उसके लो से एक और लाइन खींचिए और आखिर में जो तीसरी कैंडल है उसके क्लोज प्राइस से एक लाइन खींचिए। इस प्रकार आपने चार लाइनें खींची हैं, हाई, ओपन, लो और क्लोज। जब इन चारों लाइनों को आप आपस में मिलाएंगे और एक कैंडल बनाएंगे तो वह कैंडल बनेगी hammer की। और अगर पहली कैंडल का ओपन प्राइस और तीसरी कैंडल का क्लोज प्राइस एक समान है तो वह कैंडल बनेगी dragonfly doji की।
दोस्तों, hammer और dragonfly doji के विषय में मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। अगर आपने इनके वीडियो नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया होगा कि Morning Star को कैसे चेक करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि Morning Star कैसे काम करता है। मान लीजिए कि कल चार्ट में Morning Star candlestick pattern तैयार हो गया था और आज की जो नई कैंडल जब Morning Star के पैटर्न की पहली कैंडल के हाई प्राइस के ऊपर चली जाए तो आपको बाज़ार में खरीदी करना है और Morning Star में जो दूसरी कैंडल है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। Morning Star में कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। नंबर एक, दूसरे नंबर की कैंडल गैप में ओपन होना चाहिए। नंबर दो, दूसरे नंबर की कैंडल में रंग का कोई महत्व नहीं है। नंबर तीन, तीसरे नंबर की कैंडल पहले नंबर की कैंडल का हाई नहीं तोड़ना चाहिए। आइए अब मैं आपको Morning Star को चार्ट में समझाता हूँ। आपको लंबी गिरावट के बाद चार्ट में morning star candlestick pattern दिखाई दे रहा होगा और इसका वॉल्यूम भी बढ़ते हुए क्रम में है। अब आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जब Morning Star के बाद नई कैंडल Morning Star की पहली कैंडल के हाई के ऊपर निकल जाए, तब आपको बाज़ार में खरीदी करना है और उसके तुरंत बाद Morning Star की जो दूसरी कैंडल है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद प्रॉफिट बुकिंग के लिए आपको यह देखना है कि जब तक मार्केट में कोई ऐसा सिग्नल न बन जाए जो मार्केट में ट्रेंड को बदल सकता हो, तब तक आपको प्रॉफिट बुक नहीं करना है।
जब आपको कोई ऐसा सिग्नल दिख जाए जो मार्केट का ट्रेंड बदल सकता है तो आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, आज आपने Morning Star candlestick pattern के विषय में विस्तार से सीखा। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। Good bye.